आज हम आलू की ऐसी ज़बरदस्त रेसिपी बनाएंगे। यदि आप इस तरह से आलू की सब्जी बनाएंगे, यकीन मानिए आप उंगलियां चाटते रह जाएंगे। ये बहुत ही लाजवाब सब्जी बनकर तैयार होती है।
नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना।
इसे बनाने के लिए हमने कढ़ाई में चार बड़े चम्मच तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल के गरम हो जाने पर हम इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, अच्छे से इसे चटकने देंगे। अब हमने यहाँ दो मीडियम साइज के प्याज को एकदम बारीक काट कर लिया है। प्याज को हमें मीडियम फ्लेम पर तब तक भुनना है जब तक कि ये पूरी तरह से सॉफ्ट ना हो जाए और इनका हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए। आप इसे अच्छे से भून लीजिएगा। तो हमारा प्याज जब तक भून रहा है हम एक तैयारी और कर लेते हैं। हमने यहाँ पर चार चम्मच रूम टेम्परेचर वाला दही लिया है। इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। हमने दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर लिया है, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और दो छोटे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है। इससे सब्जी का कलर बहुत अच्छा आएगा और ये तीखी नहीं होती है। आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर। अब हम इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप दही में जब मसाले डालकर मिक्स करते हैं और फिर सब्जी में ऐड करते हैं तो दही कभी भी नहीं फटता है। और ये लीजिए, हमारा दही का पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। और इधर हमारे प्याज भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। मैं इसे बीच-बीच में भून रही थी। तो जब प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो जाए तब हम इसमें एक इंच अदरक के टुकड़े को बिल्कुल बारीक काट कर डालेंगे। साथ ही मैंने सात से आठ लहसुन की कलियों को बारीक काट कर डाला है और दो हरी मिर्च ली है। ये मैंने कम तीखी वाली हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है। अब हम इन सबको भी दो मिनट के लिए प्याज के साथ मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे ताकि इनका कच्चापन भी निकल जाएगा। हमें दो मिनट हो गए हैं इन्हें भूनते हुए। अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पर कर देंगे और जो हमने दही और मसालों का पेस्ट बनाया था वो इसमें ऐड कर देंगे। अब हम दही वाले पेस्ट को कंटिन्यू चलाते हुए मिक्स करेंगे। इसे कंटिन्यू चलाना बहुत ज़रूरी है। और ये देखिए दही अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम पर कर देंगे और इसे भी हम कम से कम दो तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भूनेंगे। और ये देखिए दही वाले पेस्ट को मैंने अच्छे से दो तीन मिनट भुना और आप देख सकते हैं कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालने से कितना बढ़िया इसका कलर आया है। तो अब हम इसमें टमाटर का पेस्ट डाल देंगे। मैंने दो मीडियम साइज के टमाटर को मिक्सर में चलाकर पीस लिया था, वही मैंने इसमें ऐड किया है। पहले हम टमाटर के पेस्ट को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें नमक डालेंगे। मैं यहाँ एक छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ, आप अपने स्वाद के हिसाब से नमक डाल लीजिएगा। अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे और अब हम टमाटर के पेस्ट को भी तब तक भूनेंगे जब तक कि मसालों के किनारों से तेल अलग ना हो जाए और ये जो पेस्ट है वो पैन छोड़ने ना लग जाए। ये देखिए टमाटर काफ़ी अच्छे से भुन गया है। एक दो मिनट इसे और भुनेंगे।
और ये लीजिए, आप देख सकते हैं कि ये क्वांटिटी में कितना कम दिख रहा है। हमने इसे बहुत अच्छे से भुना है, तो आप भी इसे तब तक भुनिए जब तक कि ये कढ़ाई छोड़ने ना लग जाए। और अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो मैंने यहाँ पानी को बिल्कुल गर्म करके लिया है, तो आप थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालिए और इसे मिक्स करते जाइए। इस सब्जी में बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं होती है, बस मसाला अच्छे से लिपटा हुआ रहता है आलू के, इसी तरह की ग्रेवी होती है। तो अभी मुझे ये काफ़ी गाढ़ा लग रहा है, थोड़ा सा पानी मैं इसमें और डाल देती हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पर करीब डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल किया था। अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पर कर देंगे और इसे आठ से दस मिनट के लिए ढक कर पकने देंगे। ये मसाला हमें अच्छे से पकाना है। तब तक हम एक तैयारी और कर लेते हैं। हमने एक पैन लिया है, इसमें हम एक बड़ा चम्मच घी डालेंगे। घी या बटर किसी का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। घी गर्म हो गया है। अब हमने यहाँ पर एक छोटे साइज़ के प्याज को इस तरह से लंबे आकार में काट कर लिया है। साथ ही आधी शिमला मिर्च को भी सेम लंबे आकार में काट कर लिया है। एक हरी मिर्च को बारीक काट कर लिया है। अब हम इन्हें हाई फ्लेम पर एक मिनट के लिए फ्राई करेंगे। इन्हें सॉफ्ट नहीं करना है, इनमें हल्का सा क्रंच रहना चाहिए। एक मिनट भून लेने के बाद गैस की फ्लेम को एक बार लो कर दीजिए। हमने यहाँ पर छः मीडियम साइज के उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को उबाल कर ठंडा करके इस्तेमाल कीजिएगा। और अब हम इस पर एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी डाल देते हैं। आधा छोटा चम्मच हमने गरम मसाला लिया है, आधा छोटा चम्मच से भी थोड़ा सा कम ही है ये। और अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, करीब आधा छोटा चम्मच। इसी के साथ आधा छोटा चम्मच हमने चाट मसाला लिया है। और अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई पर कर देंगे और आलूओं को मसालों के साथ दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। इससे आलू बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटे हो जाएंगे। ये लीजिए, हमने इन्हें दो मिनट के लिए भुना है। और इधर हमने जो मसाला पकने के लिए रखा था, आठ दस मिनट मैंने इसे लो फ्लेम पर पकाया और बीच में मैंने इसे दो बार चला दिया था। तो ये हमारा मसाला बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें ये सारे फ्राई किए हुए आलू डाल देंगे और साथ ही मैं थोड़ा सा बारीक कटा हरा धनिया डाल रही हूँ। और अब हम धीमी आंच पर इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए, इस सब्जी में मसाला एकदम बढ़िया सा लिपटवा होता है। ये देखिए कितनी बढ़िया दिख रही है हमारी सब्जी। तो देखिए मसाला हमने मिक्स कर दिया है। बस धीमी आंच पर इसे एक मिनट के लिए खुले में रहने दीजिए ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। और ये लीजिए, एक मिनट हो गया है, गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिए। सब्जी हमारी तैयार है। आप इसे पूरी पराठों या चावल के साथ सर्व कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।